देवसाइनी ऐकादसी कब पते हैं और देवसाइनी एकादसी के बाद चतुर माष लग जाता है वो चतुर माष में मांगली कारियर क्या बंध हो जाते हैं तो इस वर्ष जो है 2024 में 17 जुलाई को एकादसी पढ़ रहा है उस दिन भगवान विश्नु सयन करने चले जाएंगे और सयन के साथ ही संत महात्माओं का शातुरमास बरत प्रारंब हो जाएगा और जब शातुरमास बरत प्रारंब हो जाएगा तो इस समय कोई मांगलिक कार्थ नहीं होते ह क्योंकि भगवान जब सो जाते हैं देवताओं की रात हो जाती है इसलिए कोई भी सुभकार रात में नहीं करनी चाहिए कि देवताओं की रात होती है तो उसमय सभी मांगलिक कार्थ बंद रहते हैं इसलिए कोई भी मांगलिक कार्थ ये चार महीने में नहीं होता है ये व